अगर आपका कोई बिजनेस है और उसके लिए आप इंस्टाग्राम पर बिजनेस अकाउंट बनाना सीखना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूँ आप बिल्कुल सही वीडियो पर आया हूँ क्योंकि इस वीडियो में हम step by step सीखेंगे कि इंस्टाग्राम पर बिजनेस अकाउंट कैसे बनाते हैं अपने बिजनेस अकाउंट या पेज के लिए लोगों कैसे बनाते हैं और अपने बिजनेस अकाउंट या फिर पेज के लिए बायो कैसे लिखते हैं क्योंकि आर बायो बहुत जादा important होता है इससे ये पता लगता है कि आपका business किस चीज से related है, आपका business क्या करता है, क्या provide करता है, क्या services देता है, तो बहुत जाथ important चीजे हैं जो इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं, Instagram business page की setting कैसे करते हैं, यानि कि everything आपको इस वीडियो में मिलने वाला है, इसलिए वीडियो को ध् करना है, कि ये जो वीडियो किसी और फोन में चला लो, और मेरे साथ साथ ये steps करते जाओ, तो just हम Instagram को इस तरीके से open करेंगे, and मेरा suggestion होगा, कि यहाँ पर जो जो में steps बता रहे हैं, इनको आप ध्यान से देखो, ऐसा ना हो कि आप एक फोन में वीडियो चला रहे हैं, ध्य कैसे आपको करना है, क्या करना है, मैं आपको बता देता हूँ, just इस तरीके से आप करोगे, आपके पास एक already ID होगी, कोई ना, कोई सी add account पर जाना है, यहाँ पर इस तरीके से click करना है, तो यहाँ पर आपको create new account पर click करके, अपने business के लिए account बना लेना है, थोड़ा सा suggestion य यहाँ पर आपको username बिल्कुल सही रखना है, example आपको कोई shoes का business है, और उसका नाम है Manish for you shoes, तो आपको इस तरीके से username रखना होगा, Manish for you shoes, ठीक है, example दे रहा हूँ मैं आपका जो भी business होगा, तो अगर मेरे को official username मिल जाता है, तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मिलता तो क अपना Instagram account बना लिया होगा, या बना के रख लिया होगा, अब हम जानते है business account कैसे बनाते है, उसके लिए just हम अपने profile value section में आके menu bar पे इस तरीके से click करना होगा, जो तीन लाइन दिख रही हो उस पर, जैना हमें setting and privacy के option पे click कर देना होगा, अब यहाँ पे click करने के बाद ह हमें इस तरीके से scroll करते जाना है, है न, scroll करेंगे, scroll करेंगे, then हमें आप एक option देखने को मिलेगा, account types and tools, इस पे हम click कर देते हैं, अब इस पे click करने के बाद हमें click कर देना है, switch to professional account पे, यहाँ पे click कर दिया, then हमें continue, continue, continue करते जाना है, पंड़ना नहीं हो, क्योंकि मैं सार अब यहाँ पर आपको धेर सारे option देखने को मिलेंगे, अब आपको यहाँ पर अपने business की category select करनी होगी, example, यहाँ पर मेरा shoes का business है, तो मैं shoes search करूँगा, यहाँ पर मुझे footwear store का option आ रहा है, अब जो भी आपका business है, आप वहाँ पर search करो, उस से related category आती है, उसको select कर दो, यहाँ पर हम लोग footwear store को select करेंगे, then हम यहाँ पर एक option देखने को मिल रहा है, display on profile, इसको अगर आप turn on करोगे, तो यह footwear store करके, जो option है, category है, यह आपके profile में show करेगी, मैं आपको वीडियो में आगे बता भी दूँगा, tension नेने की ज़रूद नहीं है, तो अभी हम इसको on कर देते हैं, ताकि हम इसे detail में समझ सके, then हमें done के option पर click कर देना होगा, यह बोलेगा 30 second लेगा, लेकिन 30 second नहीं लेता भाई, जल्दी option आजाता है, तो यहाँ पर आपको business का option default select आएगा, इसमें कोई changes नहीं करना है, जस्ट आप business पर select रहने दो, then आपको next के option पर click कर दे अब यहाँ पर आपको अपनी email और number add करना है, ताकि कोई आपको contact कर सके, आपके business के लिए, like आप shoes बेसते हो, अगर आपने number याइड नहीं करे वे, तो लोग आपको contact कैसे करेंगे, email पर तो कोई आज के समाने में करने नहीं वाला, तो यहाँ पर आप अपना phone number जरूर से add कर दीजेगा, जैसे यहाँ पर मैं अपना phone number add नहीं करूँगा, क्योंकि भाई, ऐसे मैं demo account बना रहा हूँ, यहाँ पर number add करूँगा, वीडियो में आ जाएगा, और फिर दिक्कत हो जाएगी, ठीक है, तो यहाँ पर then आपको business का address जरूर से add कर देना है, address कैसे add करना मैं आ down add करना है, यहाँ पर आप location भी add कर सकते हो, ठीक है, यहाँ पर location add करने का आ जाएगा, example यहाँ पर मैं indoor डाल देता हूँ, ठीक है, indoor का मैं जैसे लिखूँगा, यहाँ पर indoor India करके आ जाएगा, zip code डाल देना, जो आपका postal code या फिर जो code बोलते है, address यहाँ पर डाल सकते हो, street address डाल सकते हो, कुल मिला के अपने business का address यहाँ पर add करना है, बहुत अराम से, मैं add नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मैं add करूँगा, वीडियो लंबी होगी और उसका कोई वर्थ नहीं है, क्योंकि हम as a example यहाँ पर समझ रहे हैं, यह मेरा official page नहीं है business का, बट मैं जस्ट आप यहाँ पर समझा रहा हूँ, then हमें यहाँ पर display contact info को on जरूर से करना है, क्योंकि अगर on नहीं करेंगे, तो display याने हमारी profile में यह option शो नहीं होगा, लोग हमें contact नहीं कर पाएंगे, then हमें next के option पर click कर देना है, और इस तरीके का option आएगा, then यह बोलेगा, आप Facebook से connect करना च प्लिक करेंगे, then यह बोलेगा, भाई, bio add करो, और profile picture add करो, तो जैसा मैंने आपको बताया था, मैं आपको logo बनाना भी सिखाऊँगा, कि business page का logo कैसे बना जाता है, उसके लिए हमें एक application की needed होगी, that is Canva application, यह बिलकुल free application है, 50% of free paid है, बट यहाँ पर हम लोग free of cost सारी बताने की ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, कि इस तरीके से Canva application मैंने डाउलोड की हुई है, यहाँ पर यह रही हो application, इसको इदर ऐसे scroll करके मैं side में ले जाता हूँ भाई, side में ले जाना जरूरी है, then हमें से open करना होगा, open करने के बाद, open करने के बाद, इस तरीके का option आएगा, then आपको इस तरीके का option नहीं आएगा, first time install करोगे, तो login का option आएगा, अपनी email, facebook, किसी से भी login कर लेना, कोई लंबा process नहीं, एक दो second का process है, then इस तरीके का interface आएगा, अब example, जो भी आपका business है यहाँ पर आके search कर लो, for example, मेरा shoes का business हो, तो मैं यहाँ पर आके search करूँगा, shoes, logo, तो यहाँ पर इस तरीके सर्च करना है, और search करने के बाद, यहाँ पर loading होगा, तो इस तरीके का option आजाएगा, अब यहाँ पर आपको एक important setting करनी है, that is, यहाँ पर आपको click कर देना है, उसके बाद scroll करना है, scroll करने के बाद ऐसा कुछ select नहीं करन हैं, क्योंकि आप मेरी वीडियो पर आई हो, और हाँ यहाँ और subscribe कर लो, यहाँ चैनल को इतनी free में बड़िया चीजे बताता हूँ आपको, जो लोग course में बताता है, मैं free में बताता हूँ है, तो just आपको free वाले option पर click करना है, and यहाँ पर apply वाले option पर click कर देना है, तो apply free designs filter हो जाएंगे, जिने हम without पैसे यहाँ से use कर सकते है, जो भी आपको बड़िया लोगो लगता है, यहाँ से use कर लो, जैसे मुझे यह वाला लोगो सही लग रहा है, तो हम इसको यहाँ पर open करेंगे, है ना, अब यहाँ पर हम इसको नाम देंगे, money for your shoes, तुमें क्या बिजनेस नहीं है, अपना बिजनेस दूसरा है, वो नहीं बताओंगा क्या मेरा बिजनेस है, ठीक है, समझ लो मेरा YouTube का ही बिजनेस है, मनलब YouTube वीडियो बनाता हूँ, है ना, अब यहाँ पर आपको क्या करना, अपना name अपडेट कर देना है, यहाँ पर मैं name लिख देता ह यहाँ आपका जोब यह कुछ भी यहाँ पर मैं एक्जांबल दे रहा हूँ, शूज ऐसे देखे ना हो जैसे, मजाक मस्ती में कुछ भी रख रहा हूँ, आप अपनी tagline थोड़ी सही रखना, यहाँ पर हम इसको इस तरीके से सेव कर लेते हैं, हमारा logo सेव हो जाएगा, य वारवार इसलिए गोलते हो, ठीक है, दिन हमें यहां पर Instagram में आ जाना है, और New Profile Picture पर क्लिक कर देना है, और यहां पर Allow पर पहले तो क्लिक करना होगा भाई, गैलरी का access लेगा, देन आपको अपने लोगों को इस तरीके से अगर कुछ select करना है, तो कर सकते हो, ठीक है, और Next के option पर क्लिक कर देना है, ओके के option पर क्लिक करना है, और यहां पर हमारी जो Profile Picture हो, सेट अप हो जाईगी, यहां देखरो, लोडिंग होगा, और सेट अप हो जाईगी, ज्यादा लिक्तत वाली बात देनी है, यह Profile Picture सेट अप हो गई है, अब बायो सेट अप करते हैं, जैसा मैंने बता था, बायो बहुत जादा important चीज़ है, तो बायो के लिए हमें जाना पड़ेगा, Chrome ब्राउजर में, तुम गलत मत समझना कहीं और जा रहा है, Chrome में हम एक नए टैब करेंगे ठीक है, और open करने के बाद यहां पर हमें सर्च करना होगा, example जो भी आपका business है, last में वो add कर देना, Instagram bio for shoes store ठीक है, अगर आपका हो है restaurant है, bakery store है, जो भी आप वहां पर सर्च करना, मैं shoes के लिए कर रहा हूँ, then यहां पर हमें धीर सारे bio आ जाएंगे, तो यह देख पैसे नहीं है, किसी ने मेरे को पैसे नहीं दिये, कोई website पैसे भी नहीं देती यार, इतनी हमारी खराब हालत है, तो यहां पर हम next पे click करेंगे, मतलब scroll करते जाएंगे, अब यहां पर आप देखो को इतने must must bio मिल जाएंगे, closet are for shoes not for people, पता नहीं क्या भाई, इतनी English नही आती मेरे को अंग्रेजी मेरी थोड़ी से कमजोर है, I am obsessed with the footwear, this passion brought me into the shoes business, तो काफी अच्छा है यार, अगर आप ऐसे influencer हो, खुद वीडियो बना के sale करते हो, तो यह चीज आड़ कर सकते हो, यहां से just copy करोगे इस तरीके से ना, यह मैंने example दिया, आप कुछ भी लगा सकते यहां पर बहुत सारे बायों, भाई, बायो की बरसात है, और यहां से हम copy करेंगे, और यहां पर बायो को add कर देंगे, ठीक है, और अभी मैं आपको settings भी बताने वाला हूँ भाई, याद से, यहां पर फाल्तू की चीज़ आ जाएंग, इस तरीके से link link आएगा, बायो का इस तरीके से back कर देना, right के option पर टिक कर देना, तो second step complete हो जाएगा, तो हमें third option आएगा, get inspired, इस पर हमें click करना है, यह बूलेगा, follow कर लो इन pages वगेरा को, Instagram, business, ताकि आपको updates मिलती रहे, किसी को follow करना है, then right का option पर click कर देना, तीसरी step, चौतिस step, जो भी step complete हो जाएगी, explore tools और insight, इस पर जाके भी भाई, टिक कर देना है, और यह हमारी next step हो जाएगी, introduce yourself, यहाँ पर just आपको एक post create करनी है, तो हम अपना logo ही post कर देंगे, यहाँ पर, बाकी आपके पास अगर कोई post हो रही लो आप डाल सकते हो, and इसको Instagram पे सिर्फ हम only share करेंगे, तो यह यहाँ प क्या गोले, वो आपको यहाँ पर select करना होगा, जैसे हमें ज्यादा messages चाहिए, ज्यादा reach चाहिए, तो हम next पर ऐसे click कर सकते हैं, then यह पूछेगा how would you like to connect with the people, message, leads, कुछ भी अभी select कर लो, just हम यहाँ पर steps को complete कर रहे है, then बाकी ads में हम सारी चीज़ों को समझेंगे, यह द footwear store का option यहाँ पर आप देख सकते हो, आगया है, तो यहाँ पर आप देख रहे होगे professional dashboard का option भी आगया है, तो इस पर मैंने एक dedicated video बनाई है, जो कि 10-12 minute की आप देख सकते हो, ताकि आपको और understanding हो, Instagram के बारे में कि कैसे यह पूरा work करता है, और आप इसके जरिए न, आप अ business page full on ready है, अब आप यहाँ पर अपना business कर सकते हो, reels बना सकते हो, post डाल सकते हो, अपने logo को target कर सकते हो, बाकि ads की video next आही जाएगी, so I hope आप लोगों के यह video पसंद आई होगी, अगर आपको यह video पसंद आई हो, तो वीडियो को like जरूर कर देना, और अगर आपने इस channel को subscribe नहीं करा तो subscribe करने के साथ bell icon पर प्रेस कर देना, ताकि future में मैं ऐसी और वीडियोज डालू, तो आप लोग मिस ना करें, तो मैं मिलता है आपसे next वीडियो में, तब तक लिए stay tune with Manish for you.